हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, IGNOU के जो एडमिशन की डेट है जनवरी 2022 Session के लिए, उस डेट को IGNOU ने फिर से एक्सटेंड करके आगे बढ़ा दी है। ये जानकारी हमें IGNOU ने अपने ट्विटर हैंडल और ऑफिशियल फेसबुक हैंडल से दिया है। दे, आप ये देख सकते हैं, मैंने IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया है। ये जो अलर्ट सेक्शन है ये IGNOU के किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए एक ऑथेंटिक सोर्स है, लेकिन यहाँ पर अभी ये जो डेट है एडमिशन एक्सटेंड होने की, ये डेट अपडेट नहीं हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी भी जो न्यू अपडेट के रूप में हमें जो दिख रहा है लिखा हुआ वो दिख रहा है online admission link for online programs January 2022 session last date fifth March 2022। और आप देख सकते हैं कि आज ऑलरेडी 6 मार्च हो चुकी है। तो यहाँ पर इन्होंने अपडेट नहीं किया है, लेकिन ये जानकारी IGNOU ने हमें अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से दिया है। आप दे, ये देख सकते हैं IGNOU का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। यहाँ पर जो अपडेट डाली गई है IGNOU की तरफ से, इसमें लिखा हुआ है the last date for fresh admission and re registration both online and ODL mode for January 2022 session has been extended till fifteenth March, यानी कि 15 मार्च तक डेट आगे बढ़ा दी गई है, दोनों ही ओडीएल मोड के लिए, ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड के लिए और ऑनलाइन मोड के लिए। और ऐसा ही सेम एक पोस्ट IGNOU के ऑफिशियल फेसबुक पेज से किया गया। आप ये देख सकते हैं IGNOU का ऑफिशियल फेसबुक पेज है। यहाँ पर जो, जो अभी लेटेस्ट पोस्ट है उसमें ये लिखा हुआ है IGNOU extended last date for fresh admission and re registration for January 2022 session till fifteenth March 2022। यानी ये कंफर्म जानकारी है दोस्तों, बिल्कुल पक्की जानकारी है कि IGNOU ने फिर से एक बार अपने जो एडमिशन की डेट है उसको इंक्रीज करके एक्सटेंड करके फिफ्टींथ मार्च तक कर दिया है, दोनों ही प्रोग्राम के लिए, ओडीएल मोड के लिए, ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड और ऑनलाइन मोड। दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ, जब से IGNOU के एडमिशन की डेट आई थी, मतलब पहली जो डेट थी उसके बाद ये चौथी, मतलब चौथा बार है ये कि जब IGNOU ने एडमिशन की डेट को एक्सटेंड कर दिया है। और ये बहुत बार होता आ रहा है, पीछे से IGNOU का हिस्ट्री ऐसा है कि बार बार एडमिशन की डेट एक्सटेंड होती रहती है। जिन लोगों ने पहली बार एडमिशन लिया है वो फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं कि उनका सेशन कब स्टार्ट होगा, उनको बुक्स कब मिलेंगी। ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ हो रहा है। तो दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ, IGNOU में एडमिशन के अपने प्रो और कॉन्स दोनों हैं। मैं इस पे बिल्कुल डिटेल में बात करूंगा कि इसके क्या-क्या प्रो हैं और क्या-क्या कॉन्स हैं, मतलब IGNOU से एडमिशन लेने में आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे और क्या-क्या आपको नुकसान झेलना पड़ेगा, सब बताऊंगा। लेकिन मैं ये बता देना चाहता हूं कि जैसे ही आप एडमिशन के इस लिंक पर क्लिक करेंगे, आप देखेंगे कि एक नया लिंक ओपन होगा, इसमें रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है और दूसरा वाला जो लिंक है ये ओडीएल मोड के लिए, इसको ओपन करेंगे तो यहाँ रेड में लिखा आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है January 2022 admission cycle last date for submission of application without late fees is fifteenth March 2022।
यानी बस यहाँ पर अलर्ट सेक्शन में अपडेट नहीं हुआ है, वैसे वेबसाइट पर भी अपडेट कर दिया है IGNOU ने कि जो एडमिशन की डेट है वो 15 मार्च हो चुकी है। तो दोस्तों अब मैं ये बताना चाहता हूँ कि IGNOU से एडमिशन के क्या घाटे हैं और क्या फ़ायदे हैं, यानी क्या प्रो और कॉन्स है। सबसे पहला मतलब प्रो तो ये है दोस्तों कि यहाँ पर आपको ईजिली एडमिशन मिल जाता है, कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं करने पड़ते हैं। सिंपल आपको क्या करना है, टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट देना है अपना, ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट देनी है और एक छोटा सा कोई भी मतलब आधार कार्ड या कोई भी ऑफिशियल गवर्नमेंट का आईडी देना है और और आपका एडमिशन कंप्लीट हो जाता है। लेकिन अगर आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में जाते हैं, किसी रेगुलर यूनिवर्सिटी कॉलेज को ज्वाइन करते हैं, वहाँ पर आपको एक लंबे रिगरस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, डॉक्यूमेंट वेरीफाई होता है, बहुत सारे चक्कर काटने पड़ते हैं, ये डॉक्यूमेंट तो वो डॉक्यूमेंट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट और मतलब बहुत सारे सर्टिफिकेट आपको देने पड़ते हैं, लाइक कैरेक्टर सर्टिफिकेट। ऐसे सर्टिफिकेट IGNOU में देने की कोई ज़रूरत नहीं है, IGNOU नहीं माँगता आपसे ऐसा कोई सर्टिफिकेट। नॉर्मल ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट और आपकी टीसी और क्या कहते हैं टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट और एक गवर्नमेंट आईडी, इस पर ही आपको एडमिशन मिल जाता है IGNOU में, IGNOU के किसी भी ग्रेजुएशन के प्रोग्राम में, चाहे बीए हो, बीएससी हो या बीकॉम हो, इसमें मिल जाता है। तो एक पहला जो फ़ायदा है कि आपको यहाँ पर मिनिमम डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं, मिनिमम डॉक्यूमेंट पे ही आपको एडमिशन मिल जाता है और वो भी आपको ऑनलाइन प्रोसेस से जाना है, कोई भी ऑफलाइन प्रोसेस नहीं है। दूसरे यूनिवर्सिटीज़ फॉर एग्जांपल के लिए हम डीयू का एग्जांपल लेते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी का, उसमें आप फॉर्म तो फिल करोगे ऑनलाइन, लेकिन आपको एक ऑफलाइन प्रोसेस से गुजरना ही पड़ेगा। जो भी आपने ऑनलाइन में डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं उसे दोबारा ऑफलाइन में आपको सबमिट करना पड़ेगा और वेरीफाई करवाना पड़ेगा। ये प्रोसेस बिल्कुल ही नहीं है IGNOU में। देख सकते हैं आप, आपको सिंपल एक मतलब रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन के बाद डॉक्यूमेंट अपलोड, जैसे ही आपने फीस पे कर दी तो पक्की बात है कि आपका एडमिशन हो गया है। तो मतलब इसमें क्या है कि लास्ट स्टेप है फीस पेमेंट। लेकिन दूसरे यूनिवर्सिटीज़ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और बहुत सारे डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं जो कि IGNOU में नहीं है। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है IGNOU का, इसीलिए इतने सारे स्टूडेंट IGNOU से एडमिशन लेते हैं। आप देख सकते हैं मिलियंस में यहाँ पर 10 लाख से ऊपर बच्चे हर साल रजिस्ट्रेशन करते हैं और क्या कहते हैं कि मतलब एडमिशन लेते हैं और पढ़ाई पूरी करते हैं। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है कि यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट कम देना पड़ता है। दूसरा, IGNOU में है तो डिस्टेंस लर्निंग, सैटरडे और संडे को जाना मतलब कंपलसरी है, लेकिन कोई जाता नहीं है। उसके बाद भी IGNOU आपको कुछ भी मतलब कहता नहीं है, कोई आपको नोटिस नहीं भेजता अटेंडेंस कम होने का, फिर भी आप एग्ज़ाम में बैठते हो और एग्ज़ाम देते हो। लेकिन दूसरे यूनिवर्सिटीज़ में आपको अगर ओडीएल मोड है तो जाना पड़ता है सैटरडे संडेज़ को, लेकिन IGNOU में ऐसा कुछ नहीं है। तो ये सबसे बड़ा मतलब फ़ायदा है। दूसरा, IGNOU का जो मतलब एग्जामिनेशन और नंबरिंग सिस्टम है वो भी थोड़ा डिफरेंट है। इसमें हाफ मार्क्स का थ्योरी है और हाफ मार्क्स का एग्ज़ाम है, यानी थ्योरी में आपके असाइनमेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं और एग्जामिनेशन अलग से लिया जाता है। मतलब आपके पास थोड़ा मौका है कि अगर एग्ज़ाम में आपने अच्छा नहीं किया तो आप कहाँ कर सकते हैं अच्छा असाइनमेंट में, और अपने नंबर इंक्रीज करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ थे फ़ायदे मतलब IGNOU के। और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे छोटे-मोटे फ़ायदे ये हो सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल होते हैं। मतलब वो सब्जेक्ट्स जो इंडिया के किसी भी दूसरे यूनिवर्सिटी, किसी भी दूसरे कॉलेज के पास नहीं है, वो सब्जेक्ट किसके पास है, IGNOU के पास है। मतलब फॉर एग्जांपल के लिए मैं बताना चाहता हूँ, अभी मैंने एक मतलब नए कोर्स के बारे में IGNOU के और बहुत भी बहुत सारे जो 2022 में लॉन्च हुए हैं उन कोर्सेज के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल दिया है, आप देख सकते हैं चैनल पर जाकर। तो एक एग्जांपल लेना चाहूँगा मैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कोर्स का, और दूसरा ए, मतलब M A, M A in sustainability science, यानी सस्टेनेबिलिटी साइंस का जो कोर्स है वो इंडिया के किसी भी दूसरे यूनिवर्सिटी के पास नहीं है, लेकिन वो IGNOU के पास है। तो ऐसे ही बहुत सारे कोर्स हैं। अब जैसे एम बी ए हो गया, एम बी ए का कोर्स है, बी एड का कोर्स है, ये बहुत ही कम खर्चे पर, बहुत ही मिनिमम फीस पर आप इसको कंप्लीट कर पाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है कि IGNOU में जो फीस है वो क्या है, बहुत ही कम है। दूसरे यूनिवर्सिटी को कंपेयर करो तो कहीं भी कोई स्टैंड नहीं कर पाता IGNOU के आगे। IGNOU का जो फीस है वो बहुत ही ज़्यादा मिनिमम है, जो गरीब से गरीब बच्चा है वो भी अफोर्ड कर पाता है, और ऐसा लगता है कि मतलब कोई खर्चा ही नहीं आया है ग्रेजुएशन करने का, पढ़ाई करने का, ऐसा लगता है, क्योंकि इतनी कम फीस है। ये तो थे फ़ायदे दोस्तों, लेकिन नुकसान भी बहुत है। हर चीज़ के जितने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं उतने ज़्यादा ही नुकसान होते हैं। तो नुकसान तो सबसे बड़ा पहला ये है कि ये मतलब बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है IGNOU से ग्रेजुएशन को कंप्लीट करना। मैं ये बताना चाहता हूँ, मेरी ये पर्सनल मतलब राय है और पर्सनल ओपिनियन है, और पर्सनली सजेस्ट करना चाहूँगा आपको कि अगर आप जल्दी से ग्रेजुएशन कंप्लीट करना चाहते हैं, जल्दी से अपने कोर्स को ख़त्म करना चाहते हैं, तो आप IGNOU को मत चूज़ करिए। मैं क्लियर बात बताना चाहता हूँ, इसको बांध लो, गांठ बांध लो और कहीं लिख लो कि मैंने आज क्या बताया है। तो दोस्तों अगर आपको जल्दी से करना है कंप्लीट तो बिल्कुल भी IGNOU से एडमिशन मत लो। हाँ, लेकिन आप एक दो साल छः महीने इधर उधर ऊपर नीचे हो सकता है, आप अफोर्ड कर सकते हो उस चीज़ को, उस टाइम को, तो आप ले सकते हैं, क्योंकि मैं फ़ायदे ऑलरेडी गिनवा चुका हूँ आपको। तो ये सबसे बड़ा नुकसान है कि यहाँ पर मतलब जो ग्रेजुएशन है, जो डिग्री है, वो जल्दी कंप्लीट नहीं हो पाती है, क्योंकि मतलब इसका प्रोसेस ही ऐसा है, असाइनमेंट नहीं सबमिट करोगे तो एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे, मतलब बहुत सारे मतलब इसमें दिक्कतें चलती रहती है। ऊपर से स्टूडेंट इतने ज़्यादा मतलब इसके जो IGNOU से एडमिशन लेते हैं वो बेखबर रहते हैं कि उनको कुछ पता ही नहीं चलता है कि यूनिवर्सिटी में क्या हो रहा है, कब क्या हो रहा है, बस चलता रहता है और सब कुछ एंड हो जाता है, और फिर टाइम निकल जाने के बाद स्टूडेंट दिक्कत में आ जाते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा घाटा है IGNOU के तरफ से कि इसका जो ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस जो है डिग्री कंप्लीट करने का, ये बहुत ही ज़्यादा है। तो आप इस चीज़ से अगर बचना चाहते हैं तो IGNOU में एडमिशन ना लें। हाँ, लेकिन अगर आप, मैंने जैसे बताया, एक साल छः महीने ऊपर नीचे कर सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं उस चीज़ को, टाइम को, तो आप ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी बात कि IGNOU में एडमिशन ले या ना ले। आप इस चीज़ से ही देख सकते हैं कि अभी तक जब से जनवरी 2022 का मतलब एग्जामिने नहीं, इसका क्या कहते हैं कि एडमिशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, तब से IGNOU ने चार बार एक्सटेंड कर दिया है किसको, क्या कहते हैं कि मतलब एडमिशन के रजिस्ट्रेशन डेट को। तो आप देख सकते हैं जिन स्टूडेंट ने पहली बार एडमिशन लिया था वो तो फ्रस्ट्रेट हो चुके होंगे, कब उनका पढ़ाई शुरू होगा, कब उनके उनकी बुक्स आएंगी। ऐसे ही IGNOU क्या करता रहता है, डेट को आगे बढ़ाता रहता है। तो डेट के डेट को आगे बढ़ाने के पीछे भी एक रीज़न है दोस्तों, क्या यूनिवर्सिटी को पैसा चाहिए। जितना ज़्यादा डेट आगे इंक्रीज होगी उतने से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे एडमिशन लेंगे, और जितने ज़्यादा एडमिशन लेंगे उतने ज़्यादा पैसे आएंगे यूनिवर्सिटी के पास। तो एक ये भी रीज़न है कि IGNOU थोड़ा रेवेन्यू जनरेट करना चाहता है, थोड़ा पैसा बनाना चाहता है, इसीलिए बार बार वो क्या कर रहा है, डेट को आगे बढ़ा रहा है। तो अगर आपने एडमिशन ले लिया है तो आप निश्चिंत रहिए, परेशान मत होइए। जो चीज़ है वो यूनिवर्सिटी के तरफ से टाइम पर ही होगी, बस आप परेशान मत होइए। ये IGNOU date इसलिए आगे बढ़ा रहा है क्योंकि थोड़ा इसको रेवेन्यू जनरेट करना है। तो दोस्तों ये थी कुछ डेट एक्सटेंड करने से जुड़ी हुई बातें। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों सिंपल प्रोसेस है, ऑनलाइन का थोड़ा डिफरेंट है और ऑफलाइन का थोड़ा डिफरेंट है। आप ये देख सकते हैं जो ऑनलाइन कोर्सेज के लिए वेबसाइट है उसका नाम है IGNOU I O P dot Samarth dot E D U dot in, और जो ऑनलाइन ओडीएल मोड के लिए है, ओपन डिस्टेंस लर्निंग के लिए, उसका नाम है IGNOU admission dot Samarth dot E D U dot in. मैंने इन दोनों प्रोसेस पर, ऑनलाइन प्रोसेस में कैसे एडमिशन, मतलब ऑनलाइन कोर्सेज में कैसे एडमिशन लेना है और ओडीएल मोड में कैसे एडमिशन लेना है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट अपने वीडियो में बता रखा है। आप चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं, मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों I hope कि आपको सारी चीज़ें क्लियर आ गई होगी, अच्छे से आपको अब सब कुछ मालूम चल गया होगा IGNOU से एडमिशन लेने के बारे में और IGNOU का जो एडमिशन का डेट है उसके बारे में भी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you very.